जी हां दोस्तों, इंडिया और वेस्ट इंडीज के बीच खेला गया खतरनाक तीसरा टी ट्वेंटी मुकाबला कोलकाता के ईडन गार्डन मैदान पर छियासठ रन में एक सौ दो रनों की आवश्यकता थी टीम वेस्ट इंडीज को। तभी दोस्तों गेम चेंजर साबित होते हैं वो लास्ट के ग्यारह ओवर टीम इंडिया और वेस्ट इंडीज के नजरिए से। वेस्ट इंडीज के खतरनाक बल्लेबाज Nicholas Pooran का जहां मैदान पर बल्ला आग उगल रहा था, तो दूसरी तरफ भारतीय गेंदबाजों की गेंदबाजी उनके खिलाफ काम नहीं आ रही थी। लेकिन तभी कुछ ऐसा होता है मैदान पर जिसको देख हर कोई दंग रह जाता है और टीम इंडिया इन छियासठ यानी कि छियासठ बॉल में पूरा मैच पलट के रख देती है। लेकिन हुआ क्या दोस्तों, आइए आपको पूरी जानकारी देते हैं। दरअसल दोस्तों जो तीसरा टी ट्वेंटी मुकाबला है कोलकाता के ईडन गार्डन मैदान पर खेला गया, जहां टीम इंडिया ने पहले बल्लेबाजी करते हुए एक सौ चौरासी रन पांच विकेट के नुकसान पर बनाए, जिसमें Ishan Kishan ने इकतीस गेंदों पर चौंतीस रन, Shreyas Iyer ने सोलह गेंदों पर पच्चीस रन, Suryakumar Yadav ने इकतीस गेंदों पर पैंसठ रन एक चौके सात छक्के की मदद से मारे, तो Venkatesh Iyer ने उन्नीस गेंदों पर पैंतीस रन चार चौके दो छक्के की मदद से मारा। Ruturaj Gaikwad को मौका मिला लेकिन कुछ खास कर नहीं पाए, आठ गेंदों पर चार ही रन बनाए। Rohit Sharma मिडिल ऑर्डर में बल्लेबाजी करने आए, वो पंद्रह गेंदों पर सिर्फ सात ही रन बना पाए। लेकिन टीम इंडिया कोई दिक्कत वाली बात नहीं थी क्योंकि टीम इंडिया गेंदबाजी इस समय जबरदस्त चल रही है। तो वेस्ट इंडीज के खिलाफ एक सौ चौरासी रन बनाने के बाद वेस्ट इंडीज अब यहां पर एक सौ पचासी रन चेस करने के लिए उतरी और लास्ट के ग्यारह ओवरों में टीम वेस्ट इंडीज को जीत के लिए एक सौ दो रनों की आवश्यकता थी। तब तक टीम वेस्ट इंडीज के चार विकेट गिर चुके थे और मैदान पर थे Jason Holder और Nicholas Pooran. Jason Holder जो इससे पहले इंग्लैंड की सीरीज में गजब की बल्लेबाजी और गेंदबाजी सभी का दिल जीतकर इस सीरीज में अपनी जगह बनाने में कामयाब रहे और इन पर सभी को उम्मीदें थी कि जरूर ये कुछ कमाल करेंगे। लेकिन तभी मैच का टर्निंग पॉइंट साबित होता है दोस्तों और यहाँ से लगातार विकेट का सिलसिला शुरू हो जाता है, जहाँ पर हम सभी देखते हैं किस तरीके से नौवें ओवर के बाद दसवें ओवर में ज़्यादा से ज़्यादा चार रन आते हैं। उसके बाद यहाँ पर सतासी रन पर स्कोर पहुंचता है टीम वेस्ट इंडीज़ का। फिर उसके बाद यहाँ पर करीब अभी चाहिए थे टीम वेस्ट इंडीज़ को अट्ठानवे रन करीब करीब साठ गेंदों में। अब मैच सबके सामने था, बन सकते थे, टी ट्वेंटी मुकाबला था। Nicholas Pooran गजब की फॉर्म में बल्लेबाजी कर रहे थे, लेकिन तभी Jason Holder का विकेट चटका देते हैं Venkatesh Iyer. छह गेंदों पर दो रन बनाकर Jason Holder आउट होते हैं, सात गेंदों पर बारह रन बनाकर Roston Chase आउट होते हैं। फिर उसके बाद दोस्तों यहां पर कमाल की गेंदबाजी करते हैं Nicholas Pooran के खिलाफ Shardul Thakur, लेकिन उससे भी कमाल देखने को मिलता है Ishan Kishan का। उड़ता Ishan Kishan हम सभी ने मैदान पर देखा कल, जहां पर Nicholas Pooran का उन्होंने कैच पकड़ा। सैंतालीस गेंदों में इकसठ रन की पारी Nicholas Pooran ने आठ चौके एक छक्के की मदद से खेली। एक सौ उनतीस का इस बीच इनका स्ट्राइक रेट था। कैच पकड़े Ishan Kishan ने, उसके बाद तो विकेट का सिलसिला शुरू हो गया। Roston Chase बारह रन बनाकर आउट हुए, Romario Shepherd इक्कीस गेंद में उनतीस रन बनाकर आउट हुए। मैच निकाल सकती थी यहां से वेस्ट इंडीज की टीम, क्योंकि जब लास्ट के तीन ओवर थे यानी अट्ठारह गेंदे, तब सैंतीस रन की आवश्यकता थी वेस्ट इंडीज को और वहां पर Nicholas Pooran बल्लेबाजी कर रहे थे। लेकिन अट्ठारहवें ओवर की पहली गेंद पर ही दोस्तों Nicholas Pooran का विकेट ले लेते हैं Shardul Thakur, Ishan Kishan कैच पकड़ते हैं, तभी मैच का टर्निंग पॉइंट आ जाता है। फिर लास्ट में हम देखते हैं कि आखिरी ओवर में तेईस रन की आवश्यकता थी, वो तो बनने से रही कभी भी, लेकिन उससे पहले दो ओवरों में भी अच्छे खासे यहाँ पर तेईस पच्चीस रन जो चाहिए थे वो बन सकते थे, लेकिन कोई ऐसा सेट बल्लेबाज मैदान पर नहीं था, क्योंकि Romario Shepherd का उन्नीसवें ओवर की पांचवी गेंद पर एक सौ अट्ठावन रन बनाकर वो आउट हुए थे Harshal Patel की गेंद पर। फिर Dominic Drakes तीन गेंदों पर चार रन बनाकर आउट हुए। Fabian Allen और Hayden Walsh क्या ही करते, मैच उनकी आंखों के सामने से निकल चुका था। एक सौ सड़सठ रन बनाए नौ विकेट के नुकसान पर निर्धारित बीस ओवर में वेस्ट इंडीज की टीम ने, और इस छाछठ गेंदों में जो एक दो रन की आवश्यकता थी वो चेज नहीं कर पाई वेस्ट इंडीज की टीम और उनको हार का सामना करना पड़ा। लेकिन मुकाबले का सबसे टर्निंग पॉइंट था Nicholas Pooran का विकेट, वरना पूरा इरादा था कि वो टीम वेस्ट इंडीज को ये तीसरा मैच जिताते हुए सुपड़ा साफ होने यानी क्लीन स्वीप होने से बचा लेते, लेकिन कहीं ना कहीं उनका जो विकेट गया वो दिक्कत वाली बात नजर आई। और टीम वेस्ट इंडीज को हराकर हराकर टीम इंडिया के अंदर गजब का जोश है। कप्तान Rohit Sharma भी सीरीज जीत के साथ काफी खुश नजर आ रहे हैं। टीम इंडिया ने इस मुकाबले में सत्रह रन से जीत दर्ज करी। नेक्स्ट नाइन।